अगले साल सोना होगा साठ हजारी। आइए नजर डालते हैं इस खबर पर। gold को महँगाई के खिलाफ हेजिंग के तौर पर फिलहाल देखा जाता है। इस समय तमाम परिस्थितियाँ ऐसी हैं जो सोने के लिए अनुकूल हैं। हाई इन्फ्लेशन रेट कायम है, मंदी का खतरा लगातार बढ़ रहा है और जियोपॉलिटिकल टेंशन भी जारी है। ऐसे में आने वाले समय में सोने की कीमत में उछाल की पूरी पूरी संभावनाएँ दिख रही हैं। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के मुताबिक अगले एक साल तक डोमेस्टिक मार्केट में सोना साठ हजार के स्तर तक पहुँच सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक international markets में सोना अगले साल तक 2000 डॉलर प्रति औंस के स्तर को छू सकता है। इसके पीछे का सबसे बड़ा कारण हाई इन्फ्लेशन रेट बताया गया है। इस सप्ताह फेडरल मिनट्स में साफ साफ कहा गया है कि इंटरेस्ट रेट में बढ़ोतरी जरूर की जाएगी, लेकिन इसकी रफ्तार थोड़ी मंद होगी। आसान शब्दों में समझे तो अभी लंबे समय तक ऊँची महँगाई दर बनी रहेगी। ऐसे में फेडरल रिजर्व आगे भी बहुत ज्यादा अग्रेसिव रुख अपनाकर economy की ग्रोथ रेट को प्रभावित नहीं करना चाहते हैं। ऑस्ट्रेलिया इन्फ्लेशन माइनिंग लिमिटेड के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन की माने तो उनके हिसाब से लंबी अवधि तक हाई इन्फ्लेशन रेट gold के लिए अच्छा है। ऐसे में commodity बाजार के जानकारों का कहना है कि अगर इस तरीके की अनिश्चितता बरकरार रही तो जल्द ही सोना साठ हजार के स्तरों को पार कर सकता है। यानी अगले साल उम्मीद की जा रही है कि सोना साठ हजार के स्तर को छू सकता है। Bureau report, market times TV.